Welcome guys, welcome to the show. This is Dr.Anurag MBBS from SP Medical College Bikaner. So guys, आज हमारा टॉपिक है Professional secrecy. Professional secrecy, ठीक है। शॉर्ट नोट आपके एग्जाम में आता रहता है Professional secrecy में, के बारे में। बहुत आसान सा एक्सप्लेनेशन हम यहाँ पर करेंगे फील लेके, ठीक है। इस Professional secrecy क्या है, एक तरह का एक कॉन्ट्रैक्ट होता है। देखो ध्यान समझना, जो लिखा हुआ है उसको मत देखो, जिसमें बोलता हूँ उसको फील किया करो। सब कुछ notes में, स्लाइड्स में लिखा हुआ है, जो मैं बोल रहा हूँ उसे फील किया करो, ठीक है। गाइस Professional secrecy क्या है, ये एक पेशेंट है, this one is patient, this one is patient, P लिख दिया, एंड ये डॉक्टर है, डॉक्टर, ये डॉक्टर साहब हो गए, ठीक है, डॉक्टर साहब हो गए। ये क्या है, डी, डॉक्टर साहब है, ये पेशेंट है। तो डॉक्टर साहब और पेशेंट के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक कॉन्ट्रैक्ट होता है। और कॉन्ट्रैक्ट कब डेवलप होएगा, जब ये डॉक्टर इस पेशेंट को, अ, ट्रीट करने के लिए, ट्रीट करने के लिए राजी हो जाएगा। जैसे ही ये पेशेंट डॉक्टर के पास आया, डॉक्टर अगर इस पेशेंट को ट्रीट करने के लिए राजी हो गया, then एक कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है डॉक्टर और पेशेंट के बीच में। और उस कॉन्ट्रैक्ट के तहत, उस कॉन्ट्रैक्ट के तहत, उस कॉन्ट्रैक्ट के तहत जो डॉक्टर है इस पेशेंट की कोई भी इंफॉर्मेशन किसी भी तीसरे व्यक्ति को नहीं बता सकता, किसी भी तीसरे व्यक्ति को वो इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज नहीं कर सकता। कौन नहीं कर सकता? डॉक्टर, ठीक है। उसे उस इंफॉर्मेशन को कॉन्फिडेंशियली रखना होता है डॉक्टर को। अगर वो इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज होगी then doctor को सजा हो सकती है, ठीक है। डॉक्टर को क्या हो जा सकती है, सजा हो सकती है, ठीक है। तो यही होता है Professional secrecy. सीक्रेट रखना पड़ता है, कॉन्फिडेंशियल जो इंफॉर्मेशन है उन्हें सीक्रेट रखना पड़ता है, क्लियर। तो it is an implied contract, contract है between patient and doctor when the doctor accepts to treat the patient, and उस कॉन्ट्रैक्ट के तहत patient information is to be kept confidentially. जो पेशेंट की इंफॉर्मेशन है उसे कॉन्फिडेंशियली रखना पड़ता है। Information can be disclosed, information सिर्फ और सिर्फ पेशेंट की पेशेंट की सहमति से ही डिस्क्लोज हो सकती है। विदाउट सहमति, without any consent, no information can be disclosed. Clear, समझ में आ गया what is Professional secrecy. Okay, तो this Professional secrecy applies to all adults या फिर मेजर पर्सन। 18 साल से ऊपर वाले जो भी पेशेंट है उन पर यह Professional secrecy लागू होती है, अप्लाई होती है। अगर पेशेंट की, अ, कंसेंट के बिना ही डिस्क्लोजर होगी इंफॉर्मेशन का, without consent, then Professional secrecy का ब्रीच माना जाएगा, उसका उल्लंघन माना जाएगा एंड पनिशमेंट मिल सकती है डॉक्टर को कोर्ट के अंदर। किसको पनिशमेंट मिलेगी? डॉक्टर को कोर्ट के अंदर प्लेसमेंट, पनिशमेंट दे सकते हैं। क्लियर, समझ में आ गया? ओके, तो ये चीज थी।
अब आता है Privileged Communication, ये भी एक ऐसा आता है Privileged Communication कि Professional secrecy जो हमने बताया कि कॉन्ट्रैक्ट होता है कि without the without consent no information can be disclosed of patient, clear. लेकिन कुछ एक्सेप्शन है गाइस, कुछ एक्सेप्शन है इस Professional secrecy के, ठीक है। In the benefit of community, community के बेनिफिट के लिए या फिर पेशेंट के बेनिफिट के लिए, एंड कोर्ट ऑफ लॉ या फिर सेल्फ के बेनिफिट के लिए कुछ एक्सेप्शन है Professional secrecy के। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई भी कोलेरा डिजीज होगी, कोविड हो गया, मान लो ये पेशेंट मेरे पास दिखाने आया और उस पेशेंट के कोविड था, मैंने डायग्नोज किया इस पेशेंट के कोविड है, अगर मैं ये इन्फॉर्मेशन मेरे तक ही रखूंगा, किसी और को नहीं बताऊंगा, तो ये पेशेंट अपने घर जाएगा, अपने घर जाएगा और दूसरे आदमियों को, दूसरे जो भी, अ, पीपल हैं उनको कोविड फैलाएगा। तो ये स-, ये चीज़ें क्या हो रही हैं, खराब हो रही है ना, इसलिए मैं कोविड है, कोई भी नोटिफाइबल डिजीज़ है, उसको मैं बता सकता हूँ without any consent of patient, ठीक है, without any consent of patient मैं बता सकता हूँ लोगों को कि भाई इसके कोविड है, इससे थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखो, ठीक है। तो नोटिफाइबल डिजीज़ है, ठीक है। तो गाइज ये जो, अ, कोविड डिजीज़ है, ये मैंने बताया दूसरे लोगों को कि भाई इसके कोविड है, और ये क्यों बताया, क्योंकि मुझे सोसाइटी में इंटरेस्ट है, in the interest of society, society के भले के लिए मैंने ये सारी चीज़ें बताई। तो नोटिफाइबल डिजीज़ के केसेस में मैं ये चीज़ें करूंगा, क्लियर, ठीक है। इन्फेक्शियस डिजीज़ है, इन्फेक्शियस डिजीज़ है, कोई भी इन्फेक्शन हो गया तो इन्फेक्शन एक दूसरे से दूसरे, अ, लोगों में ना पहुंचे, तब मैं बताऊंगा। वेनरल डिजीज़ मतलब कोई भी सेक्सुअल डिजीज़ है, मान लो एड्स है किसी पीपल के, कोई भी पेशेंट मेरे पास आया दिखाने और एड्स है उस पेशेंट को, तो मैं उनके घर वालों को बताऊंगा कि भाई इसके एड्स है तो इसका सेक्सुअल कंटामिनेशन नहीं होना चाहिए, इसको प्रिकिंग, इसको थोड़ा दूर रह-, रखना चाहिए, ग्लव्स से आप इस ध्यान रखो, ठीक है। तो ये मैं, मुझे बताना पड़ेगा क्योंकि इंटरेस्ट ऑफ सोसाइटी के लिए मुझे बताना पड़ेगा। कुछ अदर डिजीज़ हैं जैसे, अ, एपिलेप्सी है किसी पेशेंट को, तो एपिलेप्सी किसी पेशेंट को है और वो पेशेंट ड्राइविंग करता है, ड्राइवर है, तो मैं बताऊंगा in the interest of society, क्योंकि अगर ड्राइविंग कर रहा है और उसे एपिलेप्टिक सीजर आ गया तो भाई ड्राइविंग, पूरे बस की ड्राइविंग कर रहा है, तो बस वाले जो भी, अ, जो भी बैठे हैं बस के अंदर उनकी जान खतरे में है या नहीं है, खतरे में है। इसलिए in the interest of society बताऊंगा लोगों को कि इसके एपिलेप्सी है और इसे ड्राइविंग कर रहा है तो इसे ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो ये सारी क्या है, ये एक्सेप्शन जो आता है इससे बोलते हैं Privileged Communication है, क्लियर, समझ में आ गया। तो ये एक्सेप्शन ऑफ Professional secrecy है, क्लियर, ठीक है। तो गाइस ये आपका वीडियो कंप्लीट हुआ। दो शॉर्ट नोट है, एक है Professional secrecy and एक Privileged Communication, दो शॉर्ट नोट आपके आते हैं एंड, uh, ये आपका वीडियो कंप्लीट हुआ। ये हमारे थ्री कोर्सेज हैं, फार्माकोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी, पैथोलॉजी, अच्छे से कंसेप्ट क्लियर किया हुआ है। सेकेंड ईयर के बच्चों को या जूनियर्स को आप बता सकते हैं। एंड, uh, Forensic medicine के जो शॉर्ट नोट्स हैं या फिर जो भी नोट्स हैं एंड जो videos हैं वो आपको Dr.Anurag Saini MBBS app पर मिलेंगे, उसको डाउनलोड कीजिए, परचेज कीजिए। एंड, uh, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन हो जाना क्योंकि आपको अपडेट्स एंड आपके जो डाउट्स हैं वो वहाँ पर ही सोल्व होंगे। Thank you guys, stay safe, stay healthy.